ठीक है, हम लोग PYTHON GUI में अभी सीखेंगे एक किंटर किन, PYTHON किंटर यूज़ करते हुए कैसे GUI based calculator app develop करना है। तो मैं तुम लोग को जस्ट वो एक ऐप रन करके दिखाता हूँ, उसको बाद में हम लोग one by one step by step उसको डेवलप करना सीखेंगे। ठीक है, so this for beginners level के लिए है। जैसे मैं ये ऐप एक बार रन करके दिखाता हूँ, ये जो ऐप अगर यहाँ पे मैं रन करूँ तो कुछ इस तरह का ये ऐप बनेगा। ठीक है, कुछ इस तरह का ऐप बनेगा। और यहाँ पे जैसे ये एक मैंने किंटर यूज़ करते हुए इसका एक GUI ऐप बनाया है, GUI मतलब CALCULATOR APP बनाया है। जैसे यहाँ पे अगर 45 ये प्लस है, 45 प्लस 3 करोगे तो इक्वल टू 48, जो भी करो सी मारने से ये मतलब क्लियर हो जाएगा। ठीक है, 98 माइनस सिक्स इक्वल टू this, 92 सी। उसके बाद अगर तुम्हारा मल्टीप्लाई करना है तो वो भी फंक्शन मैंने बना के रखा है यहाँ पे कोड उसका। ठीक है, तो उसके साथ साथ यहाँ पे जैसे 50 डिवाइड बाई 2, तो सबका ही मैंने ऑलरेडी यहाँ पे बना कर रखा है। जस्ट तुमको अभी इसके तरह ये एप्लीकेशन डेवलप करना है। चलो इसको हम लोग बनाना सीखेंगे अभी one by one step by step. जो जो भी कोड है मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। ठीक है, फ्रेशली इसको डेवलप करेंगे। तो सबसे पहला काम क्या हो गया, हम लोगों को PYTHON में अगर GUI application बनाना होता है किंटर यूज़ करके तो किंटर मॉड्यूल को इंपोर्ट करना पड़ता है। सो फ्रॉम क्या लिखना है, tkinter import, from tkinter import, sorry from tkinter import asterisk. Okay, तो पहला काम हो गया। उसके बाद अगला जो स्टेप हो गया, हम लोग यहाँ पे एक फ्रेम बनाएंगे। तो फ्रेम बनाने के लिए क्या करेंगे, टीके मेथड को कॉल करेंगे। मैं विंडो लिखते हुए यहाँ पे टीके मेथड को कॉल करता हूँ। ठीक है, एक ही बात है, मैंने विंडो लिख दिया, कुछ भी नाम दे दो यहाँ पे, मैंने विंडो लिख दिया।
सर फ्रेम भी लिख सकते थे ना।
ठीक है, टीको मेथड को कॉल करेंगे। और अभी अगर इसको रन करें कुछ नहीं दिखने वाला है तुमको, क्योंकि ये अगर दिखना है तो तुमको सबसे पहले यहाँ पे क्या है, मेन लूप को विंडो डॉट मेन लूप को कॉल करना पड़ेगा, विंडो डॉट मेन लूप। ठीक है, विंडो डॉट मेन लूप। तो अगर मैं इसको रन करूं तो अभी यहाँ पे ये एक विंडो दिख रहा है हम लोग को। अभी जो ये विंडो है ये रिसाइजेबल है, इसको हम लोग रिसाइज भी कर सकते हैं इस तरह से। ठीक है, और सेकेंडली इस विंडो का एक डिफ़ॉल्ट जो साइज है कितना आ रहा है, डिफ़ॉल्ट साइज इतना सा आ रहा है, तो मुझे थोड़ा बड़ा चाहिए इसका डिफ़ॉल्ट साइज। एंड थर्ड, ये जो विंडो है इसका, इसमें इसका जो ऊपर टीके लिखा हुआ है इसके जगह पे हम लोग को लिखना है CALCULATOR लिखना है। ठीक है, तो ये तीन चीज़ों को सेट करते हैं पहले हम लोग। तो सबसे पहले इस विंडो का जो साइज है उसको अगर सेट करना है तो जियोमेट्री कहाँ जाएंगे हम लोग, जियोमेट्री में जाएंगे। ठीक है, जियोमेट्री कितना देंगे, इसका साइज़ तुम सेट कर लो। मैंने बोला कि इसका साइज होगा 312, मैंने दे दिया 320। ओके, उसके बाद इसको हम लोग रन करेंगे। तो अभी ये डिफ़ॉल्ट साइज बना है, इसका डिफ़ॉल्ट साइज बन गया। अगला जो इस नेक्स्ट जो स्टेप क्या है, यहाँ पे इसका जो टाइटल है उसको चेंज करना है, टीके लिखा हुआ है इसको हम लोग, तो यहाँ पे मैं करता हूँ विंडो डॉट टाइटल। ठीक है, इसका टाइटल सेट करना है तो मैंने टाइटल दे दिया क्या, CALCULATOR। मैंने क्या दिया यहाँ पे, C A L C U T O R calculator हो गया। इसको रन करेंगे तो टाइटल भी सेट हो चुका है, इसका डिफ़ॉल्ट साइज़ भी सेट हो चुका है और अभी ये रीसाइजेबल है, इसको रीसाइजेबल नहीं चाहिए मुझे, ठीक है, ताकि ये एप्लीकेशन कोई रीसाइज नहीं कर पाए, क्योंकि जब मैं एप्लीकेशन को डेवलप करूँगा CALCULATOR का एप्लीकेशन, तो यहाँ पे बहुत सारा कॉम्पोनेंट आएगा, तो उसको रीसाइज नहीं करना है, ठीक है। तो एक डिफ़ॉल्ट सा साइज़ में उसको फिक्स करना है, तो रीसाइजेबल कर, रीसाइज अगर नहीं करना है तो मैं यहाँ पे विंडो डॉट रीसाइजेबल एक यहाँ पे तुम्हारा इसको कॉल करना है मेथड को, और इसमें हम लोग को वैल्यू पास कर देना है ज़ीरो, ठीक है, कॉमा, मतलब ये रिसाइजेबल नहीं होगा अभी, ठीक है। तो इसको अगर मैं रन करूँ तो ये देखो अभी ये रिसाइज नहीं होगा, देखा ना, ये रिसाइज नहीं हो रहा है अभी, ये कहीं से भी रिसाइज नहीं हो रहा है, समझ में आ रहा है। तो this is not resizable right now, समझ में आ रहा है यहाँ तक बात। तो ये हम लोगों ने विंडो को सबसे पहले सेट कर लिया, तो ये कोड लिख लो तुम लोग, इसका जो बेसिक कोड मैंने दिया है ये कोड नोट डाउन कर लो यहाँ तक। अच्छा, नेक्स्ट स्टेप क्या है, तो यहाँ तक हम लोगों ने जो मेन फ्रेम है, मेन फ्रेम को तो बना लिया, ठीक है। अभी इसके अंदर क्या आएगा, जैसे मैंने तुमको लास्ट टाइम दिखा था जो एप्लीकेशन बनाया था हम लोगों ने, उसमें अंदर इससे पहले एकदम ऊपर में मेरा एक क्या आएगा, फील्ड आएगा, टेक्स्ट फील्ड आएगा, एंट्री फील्ड एकदम ऊपर में क्या आएगा। तो कॉन्सेप्ट क्या है कि हम लोग डायरेक्ट एंट्री फील्ड को ना लगाते हुए हम लोग इस, ये जो हो गया मेरा मेन फ्रेम, ये क्या है, मेन विंडो हो गया, इसके अंदर दो फ्रेम बनाएंगे, एक टेक्स्ट एंट्री फील्ड के लिए और दूसरा और एक फ्रेम बनाएंगे जहाँ पे ऑल बटन्स आएगा, जो भी बटन्स होगा यहाँ पे, जैसे plus minus one two three four five, ये सब के लिए एक बटन होगा। तो जितना भी बटन्स होगा, बटन्स को हम लोग दूसरे एक अलग सा फ्रेम में रखेंगे और ऊपर में जो हमारा रिजल्ट शो करता है, जो डिस्प्ले होता है वैल्यू, उसको हम लोग अलग सा एक फ्रेम में रखेंगे। तो दो फ्रेम बनाएंगे इसके अंदर ही, ये एक तो मेन फ्रेम हो गया, मेन विंडो हो गया, इसके अंदर फिर से हम लोग क्या करेंगे, दो फ्रेम, एक फ्रेम ऊपर नीचा, दूसरा नीचे। ऊपर वाला फ्रेम में एंट्री फील्ड आएगा और नीचे वाला फ्रेम में बटन्स आएगा। तो चलो फ्रेम को बनाने के लिए यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, फ्रेम मेथड को कॉल करेंगे, ठीक है। तो फ्रेम इसको कॉल करेंगे और इसके अंदर कुछ वैल्यू पास करेंगे और इसको हम लोग एक वेरिएबल में स्टोर कर देंगे। तो इसका नाम दे दिया मैंने, समझ लो कि इनसाइड फ्रेम, मतलब अंदर वाला फ्रेम होगा ये। ये जो नया फ्रेम बनाएंगे इसका नाम क्या देंगे, इनसाइड फ्रेम, अंदर वाला फ्रेम होगा। और ये जो फ्रेम हम लोग बनाएंगे, ये फ्रेम मेथड को कॉल करते हुए बनाएंगे। और ये फ्रेम कहाँ बनेगा, ये कौन सा फ्रेम पे आएगा, मेन विंडो पे आएगा ना। तो मेन विंडो कौन सा है, विंडो है, तो विंडो पे मुझे इसको सेट करना है, ठीक है, कर दिया। अच्छा, तो ये
सर एक सेकंड इसको फिर से रिपीट कीजिए इनसाइड फ्रेम।
इनसाइड फ्रेम मतलब मैं एक नाम दे दिया कुछ भी, एक तुम नाम दे दो यहाँ पे, मैंने नाम क्या दिया वेरिएबल का, इनसाइड फ्रेम नाम दिया। और इसको फ्रेम मेथड को कॉल करते हुए हम लोगों ने एक नया फ्रेम बनाया, और वो फ्रेम कहाँ बनेगा, विंडो पे बनेगा। विंडो क्या है, मेन फ्रेम है मेरा, मेन विंडो है। अच्छा, अभी ये अगर मैं इसको रन करूँ तो तुमको यहाँ पे कुछ दिखेगा नहीं यहाँ पे, लेकिन एक फ्रेम बन चुका है, ठीक है। स्टेप क्या है, हम लोग को यहाँ पे अगर दिखना है तो मैं एक काम करूँगा, यहाँ पे इसका हाइट एंड विड्थ मुझे देना पड़ेगा। जैसे मैंने विड्थ तो मुझे सेम रखना है, समझ लो कि मुझे पूरा का पूरा यही जो मैंने मेन विड्थ लिया था कितना 312, उतना ही मुझे लेना है, तो इसका भी मुझे 312 ही विड्थ लेना है। और हाइट तुम जो चाहे तुम डिफाइन करो, हाइट मैंने सपोज दे दिया इसका 40, ठीक है।
हाइट मैंने दे दिया, आउट ऑफ 320 मैंने हाइट कितना दे दिया इसको, 40 दे दिया। नेक्स्ट जो है, तो अभी भी तुमको ये दिखेगा नहीं, यहाँ पे दिख रहा है क्या, नहीं दिखेगा ना, फ्रेम है ये, इसके अंदर कोई अभी मैंने कंटेंट डाला ही नहीं। हाँ एक काम कर सकते हो, इसका तुम एक बैकग्राउंड लगा सकते हो, ठीक है। ये जो फ्रेम बन रहा है इस फ्रेम का तुम्हें क्या कर सकते हो, बैकग्राउंड। तो मैं यहाँ पे दूंगा highlight S I G H high L I G H T highlight B S C K G R O U N D highlight background. Highlight background मैंने दे दिया। एंड हाईलाइट बैकग्राउंड में क्या कलर आएगा, मैंने बोला कि हाईलाइट सपोज रेड, मैंने दिया कि रेड कलर, चलो ठीक है। एक बार मैं रन करता हूँ इसको, तो अभी दिख, दिख रहा है वो बैकग्राउंड नहीं दिख रहा है, फिर भी मैं इसको क्लोज करता हूँ। ये जो हाईलाइट बैकग्राउंड मैंने रेड दिया है, इसका मैं थिकनेस दूंगा, highlight S I G I S highlight T S I C K N E double S highlight thickness मैंने दे दिया। स्पेलिंग ठीक है मेरा थिकनेस का,
P S I C K N
single S होगा ना, ओ मैंने यहाँ पे कॉमा दिया नहीं, सिंगुलर एस होगा डबल एस होगा थिकनेस
डबल एस होता है तो
देख लेता हूँ। अच्छा हाईलाइट थिकनेस, थिकनेस मैंने चलो दे दिया इसका 2, ठीक है। एक बार ऑन करके देखते हैं, आ, शायद ये डबल एस होगा ना, highlight thickness, highlight thickness,
main লুপৰ বাহিৰত থ'লে দিয়ে মেইন লুপটোৰ ওপৰত
hmm hmm main loop क्या,
तो इसके लिए मेन लूप चाहिए होगा ना।
मेन लूप का बाहर और
ओ अच्छा सॉरी सॉरी, मैं तो बाहर लिख दिया इसको, ठीक है। तो मैं इसको अंदर लिखता हूँ, हाँ मैं ये बाहर चला गया, इनसाइड कट करते हुए मैं इसको यहाँ पे दूंगा, ठीक है। हाँ अभी इसको रन करते हैं हम लोग, तो ये थिकनेस का spelling highlight background red highlight thickness 2 कर दिया। अच्छा चलो इसमें बाद में आएंगे, अभी दिखेगा ये थोड़ा बाद में, कुछ इशू मेरा यहाँ पे हो रहा है, जस्ट इसको रोको, मैं देख लेता हूँ एक बार। हाँ तो देखते हैं, अभी ये देखो, ये तो थिकनेस कमांड मेरा सही है, ठीक है, यहाँ पे अभी आएगा नहीं। अच्छा क्यों नहीं आएगा यहाँ पे देखो, इसीलिए नहीं आएगा क्योंकि मैंने जो फ्रेम बनाया है अभी, इस फ्रेम को मुझे करना क्या है, ये जो फ्रेम है इस फ्रेम को मुझे, ये तो मैंने जस्ट फ्रेम को बनाया है, लेकिन फ्रेम ये जो इनसाइड वाला फ्रेम है ये मेन फ्रेम का कहाँ पे दिखेगा, उसका पोजीशन मुझे डिफाइन करना है ना। तो उसके लिए मुझे इस inside frame, inside frame dot pack method के थ्रू इसको मुझे मेन फ्रेम का टॉप में सेट करना है, पैक मेथड के थ्रू, ग्रिड, ग्रिड नहीं, ग्रिड मेथड के थ्रू हम लोग रो एंड कॉलम सेट करते हैं, लेकिन पैक मेथड के थ्रू हम लोग ये डिफाइन करते हैं कि टॉप में आएगा कि बॉटम में आएगा कि लेफ्ट में आएगा कि राइट में आएगा। तो मैं यहाँ पे पैक मेथड के थ्रू इसको कहाँ पे सेट करूँगा, इसको मैं साइड मैंने दे दिया, साइड मैंने बोला टॉप, ये टॉप में आए, ठीक है।
तो पैक मेथड के थ्रू मैंने इसका टॉप दे दिया। तो यहाँ पे रन करते हैं, देखो ये अभी दिख रहा है, ये मतलब ये क्या है, वो जो इनसाइड फ्रेम है इसका बात हो रहा है, ये इनसाइड फ्रेम है, ये इनसाइड फ्रेम है, फ्रेम मेन मेन विंडो के अंदर, मेन फ्रेम के अंदर ये इनसाइड फ्रेम, फ्रेम मेथड के अंदर मैंने फ्रेम के अंदर और एक फ्रेम बनाया है, ठीक है। तो ये इनसाइड फ्रेम है, इसका विड्थ मैंने 312 दिया, हाइट मैंने जो यहाँ पे 40 दिया। हाइट तुम यहाँ पे अलग अलग साइज दे सकते हो, जैसे मैं एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ। तो ये इसका मैंने अभी हाइट 60 कर दिया, ठीक है। तो ये होता है हाइट और ये हो गया विड्थ। विड्थ अगर तुमने समझ लो 31 कर दिया तो ये विड्थ हो गया। तो हम लोग को विड्थ पूरा चाहिए, विड्थ क्या चाहिए इसका पूरा, तो पूरा मतलब मेन मेन विंडो का जो विड्थ है, तो मेन विंडो का विड्थ कितना है 312 में मैंने पूरा ले लिया, ठीक है। और हाइट जो है ये तुम जितना ले सकते हो, तो जितना बड़ा भी मतलब जैसे मैंने 50 ले लिया, 50 सही रहेगा, चलो मैंने इसका हाइट ले लिया 50, ठीक है। और इसका बैकग्राउंड, हाईलाइट बैकग्राउंड मतलब इसका कलर बात कहा रहा है, कौन सा बात हो रहा है, ये जो कलर का बात हो रहा है, ये हाईलाइट बैकग्राउंड इस कलर का बात हो रहा है, ठीक है। बैकग्राउंड का कलर क्या होगा, तो मैंने बैकग्राउंड कलर यहाँ पे रेड दिया था, अभी इसको करते हैं क्या हम लोग ब्लैक, बी एल ए सी, या तो तुम इसको ग्रीन भी कर सकते हो, ठीक है, G R E E N, background colour इसको तुम क्या कर सकते हो ग्रीन, तो ये ठीक लगेगा ग्रीन में ही, ठीक है। इसको ग्रीन रख दिया। और ये बैकग्राउंड हाईलाइट थिकनेस, इसका थिकनेस कितना होगा, जैसे समझ लो अगर मैंने इसका थिकनेस सेवन सिक्स कर दिया तो ये ज़्यादा मोटा दिखेगा, ये मोटा दिख रहा है ना, तो मुझे इतना थिकनेस नहीं चाहिए, ये ख़राब दिखेगा, मैं इसको वन ही करता हूँ, डिफ़ॉल्ट में वन ही सही रहेगा। तो ये ठीक है, हल्का सा पतला सा इसका एक बैकग्राउंड आ चुका है, समझ में आ गया बात। और इसको मैंने क्या पैक मेथड के थ्रू कहाँ पे सेट कर दिया, मैंने फ्रेम का टॉप में सेट कर दिया। तो ये जो कोड है तुम लोग इसको नोट डाउन कर लो। यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ तो मैंने जस्ट ऊपर में एक फ्रेम बनाया और कुछ नहीं, ये एक जस्ट फ्रेम है, क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे तो ये एंट्री फील्ड होगा ना, यहाँ पे क्या होगा एक टेक्स्ट फील्ड होगा, एंट्री फील्ड होगा, तो मुझे यहाँ पे एक एंट्री फील्ड अभी सेट करना है, तो उसके लिए मैं एंट्री मेथड को कॉल करूँगा, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एंट्री, तो एंट्री के लिए क्या, तो मैं उसका भी एक वेरिएबल बना लेता हूँ, जैसे मैंने इनसाइड नाम दे दिया, inside field, inside F I E L D, inside field, okay. और इसको मैं कहाँ रखूँगा, वो जो अंदर वाला फ्रेम है इनसाइड फ्रेम में रखूँगा। तो ये क्या है, एंट्री फील्ड होगा, तो एंट्री मेथड को कॉल करते हुए इसको मैं कहाँ पे रखूँगा, इनसाइड फ्रेम के अंदर रखूँगा, मेन फ्रेम पे नहीं, इनसाइड मेन फ्रेम के अंदर जो इनसाइड फ्रेम है उसके अंदर रखूँगा, ठीक है। एंड उस हाँ हाँ वही एक फ्रेम ही है, उसके अंदर रखूँगा।
इनसाइड फ़ील्ड तो वेरिएबल है ना।
और इसका तुम इसका इसका भी तुम वो सेट कर दो कि इसका क्या होगा, समझ लो। अच्छा इसमें अभी बाकी बाकी बात बाद में ऐड करेंगे हम लोग, इसको थोड़ा रन करेंगे इसको हम लोग। तो यहाँ पे अभी दिख नहीं रहा है, ठीक है, क्योंकि मैंने क्या नहीं किया इसको, मैं फ्रेम के साथ इसको मैंने पैक नहीं किया, ये तो मैंने मतलब प्लेस नहीं किया। फ्रेम का इनसाइड फ्रेम का कहाँ पे ये दिखेगा वो तो मुझे दिखाना पड़ेगा ना, पोजीशन देना पड़ेगा। पोजीशन देने के लिए क्या, या तो ग्रीड या तो पैक या तो प्लेस मेथड। तो मैं यहाँ पे चलो ग्रीड मेथड यूज़ करता हूँ। तो ये जो इनसाइड क्या है, इनसाइड फील्ड है इसको मैं कहाँ करूँगा, ग्रिड मेथड के थ्रू मैं रो जीरो कॉलम जीरो पे मैं सेट करता हूँ। रो जीरो, तुम लोग को पता है, ये सब मैंने सिखाया था पहले, row zero and column Zero पे मैं इसको प्लेस करूँगा।
ji.
तो अभी इसको अगर रन करेंगे तो ये दिख रहा है यहाँ पे, समझ में आ रहा है ना, ये दिख रहा है। तो ये पूरा का पूरा फ्रेम में ये देखो मेरा क्या है, आ, मतलब ये जो एंट्री फील्ड है वो शो हो रहा है। इसका मुझे अभी कुछ यहाँ पे ठीक करना पड़ेगा, इसका कलर मुझे सेट करना है क्योंकि इसका ये कलर थोड़ा अलग हो रहा है, ठीक है, क्योंकि जो भी यहाँ पे मतलब जो भी यहाँ पे टाइप करोगे इस तरह से टाइप होगा वो। तो ये जो एंट्री फील्ड है इसमें मुझे कुछ मॉडिफिकेशंस लाना है, इसका मुझे हाइट डिफाइन करना है, इसका हाइट कम है तो मैं हाइट पे, क्योंकि मैंने इनसाइड फ्रेम का हाइट कितना दिया था फिफ्टी, ठीक है, तो इसका भी मैं यहाँ पे एक काम करते हैं, इसका जो फॉन्ट है, एक काम करते हैं, ये जो फॉन्ट है इसका, इसका फॉन्ट अभी छोटा आ रहा है, ठीक है, छोटा, मुझे थोड़ा इसका फॉन्ट को बड़ा करना है, फॉन्ट को बड़ा करना है और फॉन्ट को थोड़ा बोल्ड भी करना है। तो फॉन्ट अगर बड़ा करेंगे तो इसका साइज़ भी बड़ा हो जाएगा अपने आप से। तो मैं यहाँ पे फॉन्ट प्रॉपर्टी यूज़ करते हुए यहाँ पे इसका फॉन्ट प्रॉपर्टी यूज़ करते हुए क्या क्या वैल्यूज़ होगा मैं दे रहा हूँ। जैसे पहला तो वैल्यू होगा तुम्हारा, इसका फॉन्ट का टाइप क्या होगा, मैंने बोला एरियल होगा। उसके बाद फॉन्ट का साइज़ क्या होगा, मैंने बोला ट्वेंटी होगा। उसके बाद ये फॉन्ट क्या होगा, बोल्ड टाइप का होगा, ठीक है, B O L D bold. तो देखते हैं इसको रन करके एक बार, तो ये हो रहा है, देखा ना, अपने आप से ये साइज़ बड़ा हो चुका है इसका। तो जब हम लोग टाइप करेंगे कुछ भी यहाँ से देखो साइज़ बड़ा आ रहा है अभी, ये हो गया उसका साइज, मतलब ये मैंने ट्वेंटी दिया था, अगर फिफ्टीन करोगे तो थोड़ा साइज़ घट जाएगा इसका, ठीक है। तो अभी साइज़ घट चुका है ना, तो बेहतर कौन सा होगा, पूरा सेट हो जाए पूरा इसके हिसाब से अगर सेट करना है तो मुझे और थोड़ा बढ़ाना है इसको, सेवनटीन करता हूँ, सेवनटीन करते हुए और थोड़ा गैप रह गया यहाँ पे, पूरा गैप को मुझे कवर करना है यहाँ पे, तो मैं इसको अगर एटीन करूँ, ठीक है,
ट्वेंटी अच्छा था।
ट्वेंटी ठीक है ना, ट्वेंटी, चलो ट्वेंटी मैंने कर दिया इसको, हाँ अभी पूरा ये उसको ले लिया, कवर कर लिया, ठीक है, समझ में आ रहा है बात।
अच्छा।
या तो ट्वेंटी, लेकिन ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, ज़्यादा बड़ा करने से टेक्स्ट तुम्हारा ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, ठीक है, अभी सही है, नॉर्मल है ये, ओके ना। अच्छा अभी ये जो है मुझे इसका अगर कुछ तुमको कलर देना तो दे सकते हो, ये टेक्स्ट फील्ड का अगर तुमको कुछ कलर देना है एंट्री, एंट्री फील्ड का, वो भी तुम दे सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे कलर देना है तो मैं क्या लगाऊंगा, B G background colour, B G मतलब बैकग्राउंड कलर, तुमको क्या कलर देना है डिसाइड करो। जैसे मैंने बोला कि यहाँ पे इसको पिंक देना है, ज़्यादा कलरिंग करोगे तो ख़राब दिखेगा ये, ठीक है, जैसे मैं बोल रहा हूँ ये पिंक कलर हो चुका है, लेकिन हम लोग यहाँ पे पिंक नहीं देंगे इसको, इसको हम लोग क्या रखेंगे, इसको उसी कलर का रखते हैं, कौन सा, grey, G R A Y, ठीक है, यही कलर ठीक रहेगा, ग्रे और नहीं अंधेरा हो गया ना, तो ये जो कलर है मैं ये कलर डिफाइन करता हूँ। हम्म, यहाँ से कोई कलर कोड पिकर से कलर चूज़ कर लो, कलर कोड पिकर से हल्का सा लाइट कलर कोई चूज़ कर लो, कलर, कलर कोड पिकर से, जैसे मैं अगर ग्रीन का ही कोई लाइट ग्रीन ले लो, ठीक है, यही सही रहेगा। ओके, ये वाला कोड उठा लो यहाँ से, कॉपी करते हुए इसको हम लोग यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और इसको रन करेंगे, तो ठीक है। और थोड़ा लाइट होने से अच्छा लगेगा ना, ज़्यादा ये वो हो चुका है।
एक्वा टाइप थोड़ा होना चाहिए था।
हाँ
एक्वा।
हाँ हाँ, ये सही रहेगा। मतलब वो जो फ्रेम का मेन कलर है उसके साथ थोड़ा मैच होना है इसको, एकदम से चेंज हो गया तो ख़राब दिखेगा ये। तो मैं ये कलर एक बार अप्लाई करके देखता हूँ यहाँ पे, ये मैंने पेस्ट कर दिया, चलो चलो अभी सही है, ठीक है, थोड़ा मैच हो रहा है इसके साथ, एकदम मैच नहीं होगा तो ख़राब दिखेगा ये, ठीक है ना। इसको अगर मैं 22 करूँ तो ये एकदम पूरा फिल हो चुका है अभी, ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये पार्ट कंप्लीट हो चुका है ऊपर वाला। तो मैंने क्या किया यहाँ पे, आ, अच्छा इसका यहाँ पे तुम, हाँ चलो तो कोई बात नहीं, तो ये वाला पार्ट कंप्लीट हो चुका है हम लोगों ने, मतलब इसके अंदर एक मैंने क्या लगा दिया, इनपुट फील्ड लगा दिया, इसका कोड लाइट कर लो। अच्छा उसके बाद क्या करना है हम लोग को, और फ्रेम बनाना है हम लोग को, और एक फ्रेम बनाएंगे जिस फ्रेम में क्या आएगा, अभी सिर्फ बटन्स आएगा। तो बटन्स के लिए हम लोग और एक फ्रेम बनाएंगे, बस इसी को हम लोग कॉपी कर लेंगे, ठीक है, इसी को कॉपी कर लेंगे हम लोग, यहाँ से इसको मैंने कॉपी कर लिया और इसको मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया और ये मैंने इसको क्लोज कर दिया। तो और एक फ्रेम बनाएंगे, इस बार ये क्या होगा, बटन का फ्रेम होगा। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया बी टी एन फ्रेम, ठीक है, बटन का फ्रेम होगा। फ्रेम कहाँ पे आएगा, विंडो फ्रेम मेथड कॉल करते हुए, कॉल कर, करते हुए इसको हम लोग क्रिएट करेंगे। मेन विंडो पे सेट होगा, विड्थ वही रहेगा, सेम रहेगा इसका, और हाइट तुम इसका ज़्यादा कर दो। हाइट मैंने पहले क्या दिया था फिफ्टी, तो फिफ्टी प्लस मतलब मेरा मेन हाइट कितना था थ्री ट्वेंटी, ठीक है नहीं, तो कितना देना पड़ेगा टू सेवेंटी, तो हो जाएगा पूरा एग्जैक्टली इक्वल हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद हाँ इसको मैं अगर रन करूँ तो देखो रन करने से आपको तुमको समझ में आएगा नहीं अभी, और आएगा भी नहीं क्योंकि मैंने इसको पैक नहीं किया। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ये जो बटन फ्रेम है इसको पैक मेथड के थ्रू, पैक मेथड के थ्रू मुझे फ्रेम में पैक करना है, ठीक है। तो मैंने इसको पैक मेथड के थ्रू फ्रेम में क्या कर दिया, इसको पैक कर दिया। लेकिन फिर भी तुमको अभी दिखेगा नहीं। एक बार मैं काम करता हूँ, इसका फोरग्राउंड एक कलर चेंज करके दिखाता हूँ मैं इसको। वी जी मैंने इसका कलर के दिया दिया, समझ लो कि मैंने इसका कलर दे दिया रेड, ठीक है। तो रन करेंगे, ये पूरा आ गया, समझ में आ रहा है ना। बाद में इसको कलर को हटा देंगे हम लोग, यही फ्रेम है। पैक मेथड के थ्रू इसको हम लोगों ने यहाँ पे फ्रेम पे सेट कर दिया। इसका थोड़ा हाइट को बढ़ा देंगे, थोड़ा खाली जगह रह गया नीचे, तो इसको टू सेवेंटी थ्री करके देखते हैं हम लोग। आ, हम्म, ये तो वही आ रहा है, एक सेकंड, मेन हाइट मेरा कितना है, थोड़ा हम्म टू एट्टी करते हैं, चलो।
टू एटी होगा सर शायद टू एटी।
हाँ अभी पूरा कवर हो चुका है, ठीक है। तो ये इतना रहेंगे हम लोग लेंगे इसको। एंड ये जो कलर मैंने इसको ग्रे दिया था, इसको भी मैं दूसरा कलर असाइन कर दूंगा यहाँ पे, समझ लो वही कलर कोड पिकर से कोई और एक कलर ले लो, जैसे इसी का ही मैं एक हल्का सा दूसरा डार्क कलर ले लेता हूँ मैं यहाँ से, ठीक है। और इसको मैंने यहाँ से कॉपी कर लिया और यही कार्ड मैंने यहाँ पे इसको पेस्ट कर दिया। रन करेंगे इसको तो अभी सही रहेगा, ठीक है। ऊपर वाला अलग कलर में आ रहा है, ये नीचे वाला अलग कलर में आ रहा है। क्लियर हो गया बात। तो ये ऊपर वाला एक फ्रेम में मैंने टेक्स्ट फील्ड लगाया और नीचे का फ्रेम में मेरा क्या आएगा, बटन्स आएगा। नीचे का फ्रेम में क्या आएगा, बटन्स आएगा। तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है यहाँ पे।
Yes sir.
तो बटन्स के लिए, बटन्स के लिए क्या कोड लिखना है, तो बटन के लिए बटन मतलब अच्छा अभी क्या है, जैसे यहाँ तक तो हो चुका है ना, यहाँ तक तो हो चुका है, अभी यहाँ पे बटन्स आएगा ना, यहाँ पे नीचे क्या आएगा, बटन आएगा एक एक करके। तो पहले पहला बटन को बनाएंगे, पहला क्या बटन होगा हमारा, सोच लो कि सबसे पहले ऊपर में क्या बटन होगा, एक तो डिवाइड बटन होगा और एक होगा क्लियर बटन। जो मैंने बनाया था एप्लीकेशन उसके हिसाब से मैं बोल रहा हूँ, एक डिवाइड बटन होगा और एक क्लियर बटन। पहले आएगा क्लियर बटन, तो पहले हम लोग क्लियर बटन को बना लेंगे। तो बटन को बनाने के लिए यहाँ पे बटन मेथड को क्या करना पड़ेगा, कॉल करना पड़ेगा, ठीक है। तो बटन को कॉल करो और बटन का कुछ नाम दे दो। मैंने इस बटन का नाम दे दिया क्योंकि क्लियर बनाएंगे हम लोग, क्लियर बटन। तो बटन, बटन का मैंने नाम क्या दे दिया, क्लियर। वेरिएबल का नाम क्या रखा मैंने, क्लियर। और इसको कहाँ पैक करेंगे, या तो ग्रिड मेथड के थ्रू इसको प्लेस करेंगे क्योंकि दो दो बटन आएगा ना, तो ग्रिड मेथड के थ्रू इसको कहाँ प्लेस करेंगे, रो जीरो में और कॉलम, कॉलम जीरो में प्लेस करेंगे क्योंकि उस फ्रेम के अंदर आएगा ये, ठीक है। कौन सा फ्रेम, मेन बटन फ्रेम में आएगा ये, बटन फ्रेम में आएगा कॉलम जीरो।
किस फ्रेम के अंदर से बटन फ्रेम।
तो ये कौन सा फ्रेम में आएगा, बटन, बटन फ्रेम में। सो B T N underscore frame में आएगा, इस फ्रेम में आएगा, समझ में आ रहा है ना। मेन फ्रेम में नहीं, इनसाइड फ्रेम में भी नहीं, बटन फ्रेम में आएगा। तो
বৰ্তমান ভিতৰত নহ'ব নেকি বৰ্তমান
बटन फ्रेम, बटन फ्रेम में अंदर ही, ভিতৰতে হ'ব এইটো, बटन फ्रेम के अंदर ही ये बटन आएगा, तो इसलिए मैंने बटन फ्रेम दिया इसको। और ओहो मैंने कहाँ लिख दिया इसको, सॉरी यहाँ पे नहीं है, सॉरी सॉरी यहाँ पे नहीं है, हाँ
वही तो सर वही हूँ मैं
एक बटन
हाँ यहाँ पे होगा, गलत कर दिया मैंने, सॉरी कट किया मैंने, यहाँ पे होगा, सॉरी। <laughs> हाँ तो बटन फ्रेम में आएगा। उसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट क्या लिखा हुआ रहेगा, टेक्स्ट सी लिखा हुआ रहेगा, टेक्स्ट क्या लिखा हुआ रहेगा, सी, ठीक है। और उसके बाद इसका कलर दे दो, बीजी कलर अगर तुमको चाहिए तो दे दो, तो फोरग्राउंड कलर बीजी कलर कुछ चाहिए तो, जैसे मैं, अच्छा पहले एक बार रन करके देख लेते हैं हम लोग, इसको रन करेंगे तो ये देखो यहाँ पे आ रहा है, अभी बीच में आ रहा है ना, ये रो जीरो कॉलम जीरो पे आ रहा है, तो यहाँ पे आ रहा है। तो इसको ठीक करना है अभी हम लोगों को, आ, ठीक करने के लिए इसको कॉल स्पेन लगा देंगे इसको,
साइड साइड मेंशन करके उसको तो साइड कर सकते हैं ना सर।
आ, हाँ हाँ एक सेकंड रुको, हम्म
इसका अलाइन कर सकते हैं। साइड का फ़ंक्शन से।
column S P A N column span कर दिया मैंने यहाँ पे, चलो इसका थ्री, तो ये थोड़ा ओ अच्छा ये तो यहाँ पे नहीं, यहाँ पे मुझे एक सेकेंड इसको काट करते हुए यहाँ पे करता हूँ मैं इसको, सॉरी ये मैंने कॉलम स्पेन लगा दिया, ये रन करेंगे इसको तो हाँ अभी तक यहाँ पे होगा नहीं, अगला ऑप्शन में आएगा क्योंकि मैं कॉलम स्पेन थ्री तो दिया है। अ, इसका मुझे और एक काम करना पड़ेगा यहाँ पे, इसको मैं बाद में बोलूँगा। इसका मैं बटन के मुझे, क्योंकि इसके साथ मुझे और एक बटन बनाना है, दो बटन बनाना है, एक तो क्लियर बटन, दूसरा क्या है, दूसरा क्या बटन होगा, डिवाइड बटन, ठीक है, उसको भी बना लेते हैं एक साथ। इसको कॉपी करेंगे, पेस्ट, और ये जो बटन होगा ये क्या होगा, अगला जो बटन होगा ये divide, D I V I D E, ये भी बटन होगा। इसमें क्या लिखा हुआ रहेगा, ये लिखा हुआ, ये सिंबल रहेगा, ठीक है। और ये रो जीरो कॉलम वन में आएगा, समझ में आ रहा है बात, ये रो जीरो कॉलम वन में आएगा। इसको रन करेंगे, आ, ये ओवरराइट हो रहा है,
रो
रो जीरो कॉलम वन नहीं, कॉलम तुम्हारा ये हो जाएगा, मैंने तो इसको कॉलम स्पेन टू दिया था, तो इसको एक काम करेंगे हम लोग, कॉल स्पेन टू दिया था, इसको हम लोग फोर कर देंगे, ठीक है, इस तरह से। समझ में आ रहा है बात?
छोड़ दिया ना।
हाँ हाँ, तो ये कोड तुम लोग नोट डाउन कर लो इसको। क्या हो रहा है, ये तो छोटा आ रहा है ना, तो इसका हम लोग एक काम करेंगे, इसका विड्थ को बढ़ा देंगे। तो विड्थ अभी छोटा छोटा आ रहा है ना, पूरा कवर करना है मेरा यहाँ पे, तो मैं इसका विड्थ को बढ़ाने के लिए यहाँ पे मैं विड्थ लगा दूंगा बटन में। यहाँ पे क्या लगाऊंगा मैं, W I D T H width, width में देता हूँ। चलो इसको मैं सपोज सर थर्टी एंड इसका हाइट भी मेंशन कर देता हूँ मैं यहाँ पे, H E I height,
G H T R
height में करता हूँ इसका सपोज समझ लो टेन, ठीक है। तो सेम इसको मैं यहाँ से उठा के कॉपी करके इसके लिए भी करूँगा, तो इसका भी मुझे विड्थ एंड हाइट देना है। इसका मैं विड्थ दे रहा हूँ सपोज फाइव और हाइट तो सेम रहेगा समझ लो। तो ज़्यादा हाइट हो गया ना, हाइट मुझे घटाना है अभी, मैं हाइट को करता हूँ थ्री, मैंने हाइट ज़्यादा कर दिया इसको, अभी सही रहा, ठीक है।
हाइट
और विड्थ को थोड़ा, हाँ और छोटा करना है ना, तो टू कर दो हाइट और विड्थ को थोड़ा बढ़ा दो।
टू करने से अच्छा रहेगा ना टू थोड़ा छोटा।
इसका विड्थ करता हूँ मैं फोर्टी और इसका विड्थ करता हूँ मैं फोर हंड्रेड हो गया, फिफ्टी, क्योंकि मेरा तो मेन इतना ही था, अभी ठीक है, ठीक है।
सो फोर हंड्रेड हो गया वो।
इसको थोड़ा मिलाना पड़ेगा, इसको थोड़ा कम करना पड़ेगा, विड्थ थर्टी फाइव करते हैं इसको। आ, सही रहा, अभी हो गया।
ऐसा।
अभी ये एक बटन, ये एक बटन, क्लियर बटन और डिवाइड बटन, ठीक है, और ये टेक्स्ट फील्ड। और इस तरह से ये पहला रो हो गया। उसके बाद इसका नीचे का रो का भी हम लोग को काम करना पड़ेगा, समझ में आ रहा है। तो आज यहाँ तक रहने तो बाकी हम लोग अगला क्लास में इसको कंटिन्यू करेंगे, ठीक है।
ऐसा।